सबसे पहले हम हमें वैबसेट चलाने के लिए सबसे पहले तो सर्वर की जरूरत हो अब सर्वर इंस्टॉल करेंगे हम अपनी वैबसेट के लिए वैबसेट ये वैबसेट का Biz으니까 je मैं आपको निचे description में दे दुए अब इस फ्री डॉवल लि herself तो अपका वैबसेट नयोड़ हो जाये कि अब कर दो डू न दो यू अदर द्लिट अपर आप देख रहे हैं या नीचे अपका वैCrंअ कि आपको नंड न sourd डाउनलोड हो चुक है, डाउनलोड फोल्डर में जाकर यह आपको वैम सर्वर कर आइकन आपको दीख रहा है, आप जो वैम सर्वर के आइकन पर डबल क्लिक करेंगे, तो आपके सामने पूरा सेटप आज रहेगा, आपको किस तरह इंस्टॉल करना है वैम सर्वर को, इसपर क्लिक करें, इंगलिष करेंगे पर ली हिर में सर्वर को लिए फिर न ऑपि दुन जेखना है, इंगलिष क। ऐसेट लास श्य Enjoy करना यह पार बलू कर फूर तक स्टेः के एकषफ सिग और करेंगे करेंगे, और क। लूझे क। और क्लिक करेंगे, पर नक्स ही पर क् पर क्लिक करें, next, install, अब जैसे कि आप देख रहे हैं कि वैंसर को की जो फाइल है वो 209 MB किया है, 209 MB किया है, तो इसे install होने में थोड़ा सा time लग जाएगा, तो वेट करें, install होने के लिए, अब जैसे कि आप देख रहे हैं, वो default browser आपको select करने के लिए कह रहा है, by default, जो हमारा default browser होता है, वो होता है, by default browser हमारा होता है, internet explorer, तो वो पूछ रहे हैं कि क्या आपको दूसरा कोई browser select करना है, अगर नहीं करना तो click कर देंगे, similarly, वो पूछ रहा है आपसे कि आपको अपना text editor, notpad के इलावा कोई और select करना है, नहीं करना तो click कर देंगे, और इसे install होने देंगे, और इसके बद आपको बस ये screen आएगी, तो इसमें थोड़ी warning दोर सब लिखा हुआ, इसको रीड करना चाहें तो कर लें, बाकी इसके बद आप next to click करें, और आपका ये setup इंस्टॉल हो चुका है, आप finally, finish पे click करें, अब हमें WordPress डाउंडोड करना है, WordPress डाउंडोड करने के लिए हम लोग WordPress की official website पर जाकर WordPress डाउंडोड करें, इस डाउंडोड WordPress पे, ये WordPress डाउंडोड हो रहा है, ये WordPress हमारे डाउंडोड हो चुका है, आप डाउंडोड में जाकर देखेंगे, तो आपको WordPress की एक zip file दिखाई देगी, आप उस zip file को extract करेंगे, तो आपके पास एक folder create हो जाएगा, WordPress 4.8 नाम से, जैसा कि आप देख रहे हैं, आपके पास एक नया folder आचुका है, WordPress 4.8 के नाम से, आप जब इस folder को open करेंगे, तो इसके अदर बहुत सारी files होंगी आपके, जैसा कि आपको दिखाई दे रहे हैं, अब हमें अब website बनानी है आप में लिए, तो suppose करो हमारी website का नाम जो है, वो हम रखते है, sample, तो अब हम C drive में जाएंगे, अब मेरा जो laptop है, वो 64 bit का है, इस तरह यहां पर आप 64 bit आ रहे है, इसको open करेंगे, www में जाएंगे, एक नया फॉल्डर बनाएंगे, उस नाम से जिस नाम से उपनी website का नाम जो है, so post sample.com, अब जो हमने wordpress का फॉल्डर एक्स्ट्रैक्ट किया है, टांवोड में, उसके अंदर के जितनी भी फाइल्स हैं, आप उन सब को कॉपी करें, और, c drive, www में, सैंपल में फॉल्डर में, पेस्ट करते हैं, इस तरह आप wordpress को इंस्टॉल कर सकते हैं, अब इसके आगे हम देखें के, हमें उसे कौन फीगर कर सकते हैं, अब जो भी हम wordpress में वेबसाइट बनाते हैं, उसके लिए हम एक host चाहिए होंगे, अपने website को चलाने के लिए, तो host को और दो steps में add कर सकते हैं, उसके लिए सबसे पहले तो आप WAM Server को open करेंगे, उसके बाद हम yes पे click करेंगे, तो हमारा WAM Server open हो जाएगा, आपको यह आपर दिखेगा, अब जब फाइनली य हो जाएगा, इसका मतलब आप WAM Server को use कर सकते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं, यह green color का हो गया, तो जो हम इस पे click करेंगे, हम हमें जाना है, hgtpd vhost config file, जो हम इस file को open करेंगे, तो आप देख रहे हैं, यह virtual host एक add करेंगे, तो आप इस virtual host वाले code कोपी कीजिए, और इस document क यह last में आप इसको paste, अब आपको इसमें का करना है, कि जो भी आपने, अपना folder का नाम रखा है, जो भी आप अपनी website का नाम रख रहे हैं, जैसे कि इसमें हमने रखा है, sample.com, अब उस नाम को copy करेंगे, और यहाँ पर paste करतेंगे, लोकल host के जगा, इसी तरह, www.gagas.com डाल अब second step है, हमें host file में edit करने, notepad को हम admin की तरह open करेंगे, notepad पे हमने right click किया, right click करने के बाद run as admin, yes, अब हमें host file open करने, यहाँ पर आप टाइप करेंगे host, और enter, आपकी host file open करेंगे, अब आपका पहले इसमें local host add है, तो आपको अपने लिए भी एक host add करने, copy करना इसे, hash को छोड़के, hash comment के लिए यूज होता है, अब अपनी website का नाम जो आपने folder का नाम दे रखा था, sample.com, अब इसे भी save करेंगे, अब इसके बाद जो final step हमें इसमें करना है, वो क्या करना है, अपने Apache को restart, services administrator में जाको, restart services, अब जैसे हमारा वापस ही ग्रीन हो जाएगा, मिन्स को restart हो चुका है, अब हम इसे WAM server पर क्लिक करेंगे और local host में जाएगे, जैसा के आप देख पा रहे हैं, इस file के नीचे हमारा project अब आ चुका है, sample.com, अब आप इस पर क्लिक करेंगे, आपका sample.com नाम का project open, अब यह आप से setup के लिए पूचेगा, आपको language select करने English, अब यह आप से मांग रहा है database का नाम, database का username, database का password, database host, database prefix, अब इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जो भी हमें website चाहिए होती है, उसमें जो भी data है, उसको save कराने के लिए हमें database चाहिए, database के लिए हम BAM server पर जाएंगे और phpmyadmin में database को create करें, by default जो phpmyadmin का username है वो root होता है और password जो है वो खाली होता है, तो आप username में root डाली और password में खाली छोड़कर go पर click करें, यह आपका phpmyadmin हो चुग है, अब आप new पर click करेंगे, यह database हमें बनाना है, suppose हमारी database का नाम है, हमने रखना sample.com, कोलेशन में हमने select करनी है, इस type का हमारा data होगा, हमें case insensitive data चेह होता है, तो हम लेंगे up8 journal case insensitive, CI का मतलब होता है case insensitive, और create पर click करेंगे, अब जैसे कि आप देख रहे हैं हमार database create हो चुग है, अब इसे बन करते हैं, अब let's go पर click करेंगे, अब अपने database का नाम यहाँ पर add करेंगे, sample.underscore form, यूजर नेम हमने रखा का root, और password में हमने कुछ भी नहीं डाला हो, यह empty submit, अब इस पर click करेंगे, अब यहाँ पर अपनी website का title टाल सकते हैं, suppose हमने डाला sample.un, उसके बाद username में हमने डाला sample admin, और आप यह password future use के लिए save कर सकते हैं, क्योंकि आग जाकर आपको login करना पड़ेगा, तो आपको इस password के लिए जरूरत होगी, अगर आपको अभी भी अपनी website में update करना हैं, फिर उसके बाद आपको अपनी website डालना है, email id, login, login, login करने के लिए आपको अपना username डालना है, username होने लिए sample admin, password जो भी अभी हमने लिया था, यह बना, यह password हम copy करेंगे, और यहांपर paste करेंगे, ब्लॉक करेंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं, यह आपका configure हो चुका है WordPress, अब आप sample.com पर क्लिक करके देख सकते हैं, यह हमारी WordPress की default theme होती है, अब आप अपनी requirement के according, जैसा आपको चीए वैसे changes कर सकते हैं, थैंक्यू यह वीडियो देखने के लिए और, सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट करना ना होगे, थैंक्स.